हेलो दोस्तों, रिपीट स्टडी चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम ग्रामर का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे जो कि है हमारा tense. दोस्तों tense को समझने के लिए हमें काफ़ी चीज़ों को समझना पड़ेगा। जितनी भी कहानी मैंने आपको इससे पहले बताई है वो सारी कहानी आपको आनी चाहिए, तब आप tense को अच्छी तरीके से समझ पाओगे। तो दोस्तों आज हम tense के बारे में डिस्कस करेंगे कि हमारा tense क्या होता है। वैसे तो कुछ बच्चे ये भी कहते हैं कि tense हमारा समय होता है और कुछ कहते हैं कि tense हमारा काल होता है। तो, तो दोस्तों इस कन्फ्यूजन को हम बड़ी आसानी से क्लियर करेंगे आपकी। आप इस वीडियो को देखिए, समय हम वेस्ट नहीं करेंगे, डायरेक्ट अपने टॉपिक पे आते हैं। हम जानते हैं हमारा tense क्या होता है और जो भी कन्फ्यूजन है आपकी वो सारी कन्फ्यूजन हम यहाँ पर दूर करेंगे। तो दोस्तों हम बात करें इस tense की, तो ये जो tense होता है ये हमारा दो शब्दों से मिलकर बना है। किससे मिलकर बना है दोस्तों? दो शब्दों से मिलकर बना है, जिसे हम कहते हैं दोस्तों time and tense. मैंने क्या कहा दोस्तों? जिसे हम कहते हैं time and tense. अब आप एक बात सोच रहे होंगे कि सर जो tense होता है इसका मतलब होता है काल। क्या होता है बच्चों? काल। अब हम इसे काल कह लें चाहे समय कह लें, काल कह लें चाहे समय कह लें, बात तो एक ही है ना दोस्तों, यही तो कह रहे होगे। तो दोस्तों जो किताबों में हमें लिखा मिलता है time and tense, तो वो किताब वाला पागल तो नहीं है, उसने कुछ सोचकर ही लिखा होगा। दोस्तों देखो, चीज़ों को समझना होगा हमारे लिए, ये नहीं कि रट लीजिए बेटा ये होता है हमारा tense और tense माने होता है काल। हमें रटना नहीं है, चीज़ों को समझना है। अगर आप चीज़ों को समझोगे तो आपको आगे कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप रटने का काम करोगे तो आप बस यही नहीं जान पाओगे कि कौन सी चीज़ किस तरीके से आ रही है। रट लो, कितना रटोगे आप, लेकिन समझोगे चीज़ों को तो आपको आगे तक याद रहेंगी, क्योंकि चीज़ें समझी जाती हैं ना कि रटी जाती हैं दोस्तों। तो मैं यहाँ पर बात करूँ इस टाइम की, तो ये टाइम माने होता है हमारा समय। क्या होता है दोस्तों? समय। अब मैं बात करूं इस tense की दोस्तों, तो हम इसे डिवाइड कर सकते हैं दो भागों में। हम इसे कहते हैं टाइम ऑफ एक्शन। जो हमारा जो हमारा tense होता है दोस्तों वो क्या होता है हमारा time of action. Time of action का मतलब क्या होता है दोस्तों? समय के साथ होने वाली एक्शन को, समय के साथ होने वाली एक्शन को ही हम क्या कहते हैं दोस्तों? Tense कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? Tense कहते हैं। देखो दोस्तों मैंने क्या कहा आपसे, टाइम माने होता है समय, लेकिन tense माने क्या होता है? टाइम ऑफ एक्शन। तो हम इसकी अगर tense की डेफिनेशन तैयार करना चाहें दोस्तों तो हम यहां पर कह सकते हैं समय।
हैं। दोस्तों मैंने आपके सामने tense की डेफिनेशन लिखी है कि समय के साथ होने वाली एक्शन को ही हम tense कहते हैं। यानी कि जो समय के साथ एक्शन होती है उसी को हम क्या कहते हैं? Tense कहते हैं। लेकिन समय क्या होता है? टाइम माने होता है समय। लेकिन दोस्तों हम tense किसे कहते हैं? समय के साथ होने वाली एक्शन को। समय के साथ होने वाली एक्शन को ही हम क्या कहते हैं दोस्तों? Tense कहते हैं। मैंने आपके सामने tense की डेफिनेशन क्या लिखी थी दोस्तों कि समय के साथ होने वाली एक्शन को ही हम क्या कहते हैं? Tense कहते हैं। जो हमारा tense होता है वो क्या होता है? जब हम समय के साथ कोई एक्शन कर देते हैं और उसी एक्शन को बताने के लिए हमें जरूरत पड़ती है किसकी दोस्तों? Tense की। किसकी? Tense की। मैं आपके सामने दो सेंटेंस लिखता हूं जिनके माध्यम से आप समझ पाओगे कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। तो दोस्तों मैंने आपके सामने पहला सेंटेंस लिखा है, राम खाना खा रहा है। अब दोस्तों इस सेंटेंस को देखिए जरा कि राम खाना खा रहा है। अब हम यहाँ पर राम की एक्शन को बता रहे हैं समय के साथ, कि समय के साथ जो समय चल रहा है उसी के साथ साथ राम क्या कर रहा है? खाना खा रहा है। तो खाना खाने की जो है वो क्या है? उसकी एक्शन है। और उस एक्शन को ही बताने के लिए हमें जरूरत पड़ती है किसकी? Tense की, कि वो खाना खा रहा है तो वो कब खा रहा है, प्रेजेंट में खा रहा है कि पास्ट में खा रहा है। तो हमें ये क्या बताता है दोस्तों? ये tense ही बताता है। तो दोस्तों हम ये कह सकते हैं कि समय की एक्शन को बताने के लिए, समय के साथ जो एक्शन हो रही है उस एक्शन को बताने के लिए हमें जरूरत पड़ती है किसकी? Tense की। और दोस्तों जो एक्शन बताई जाती है, ये जो हमारी एक्शन है, ये जो एक्शन है दोस्तों हमारी, इससे हम बताते हैं तो हमें जरूरत किसकी पड़ती है? वर्ब की पड़ती है दोस्तों। किसकी पड़ती है? वर्ब की पड़ती है। क्योंकि मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था पार्ट्स ऑफ स्पीच में कि जो हमारी वर्ब होती है वो क्या होती है? एक्शन वर्ड, यानी कि एक्शन को बताने वाला शब्द। तो दोस्तों ये जो हमारी वर्ब है ये क्या बताती है? एक्शन को बताती है। और एक्शन को बताने के लिए दोस्तों हमें जरूरत पड़ती है वर्ब की। और जो हमारी वर्ब होती है वो कितने प्रकार की होती है दोस्तों? दो प्रकार की होती हैं। एक तो बताई थी मैंने आपको हेल्पिंग वर्ब दोस्तों, एक क्या बताई थी मैंने आपको? हेल्पिंग वर्ब, और एक बताई थी मैंने आपको मेन वर्ब दोस्तों, जिसमें मैंने हेल्पिंग वर्ब को आपको बताया था कि जो हेल्पिंग वर्ब होती हैं हमारी वो क्या होती हैं? Is, are, am, was, were, ये सारी की सारी क्या है दोस्तों हमारी? हेल्पिंग वर्ब हैं। अगर मैं बात करूं मेन वर्ब की तो मेन वर्ब क्या होती है हमारी? एक्शन बताने वाले शब्द। जैसे कि मैंने आपसे कहा दोस्तों गो, जाना, जाना क्या है हमारी मेन वर्ब है। हमने कहा रीड, रीड क्या है हमारी मेन वर्ब है। लेकिन दोस्तों इस वर्ब के कुछ पैटर्न होते हैं। क्या होते हैं दोस्तों? पैटर्न होते हैं। उन पैटर्न को जान लेते हैं वो कौन से पैटर्न होते हैं। तो दोस्तों अगर मैं इस वर्ब की बात करूं तो इस वर्ब के कुछ पैटर्न होते हैं। जैसे हमने कहा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी कि we one, एक होती है हमारी we to verb की सेकेंड फॉर्म, एक होती है हमारी we three verb की थर्ड फॉर्म, और एक और होती है दोस्तों हमारी जो मिलकर बनी होती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस एस या फिर ई एस, जिसमें हम वर्ब में, जिस वर्ब में हम, जिस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में हम एस या ई एस जोड़ देते हैं वो बन जाती है हमारी वर्ब की फोर्थ फॉर्म, जिसे हम वर्ब की फोर्थ फॉर्म भी कहते हैं। या फिर आप इसका यूज करते हो दोस्तों प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में। किसमें यूज करते हो दोस्तों? प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में। अब मैं आपको ये भी बताऊंगा दोस्तों कि हम इसमें वर्ब में एस या ई एस क्यों लगाते हैं, क्योंकि आप प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में एस या ई एस लगाते तो हो, लेकिन आपको ये पता नहीं है कि हम एस या ई एस क्यों लगाते हैं। तो दोस्तों वीडियो देखते रहिएगा, आपको पता चल जाएगा कि हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस क्यों लगाते हैं। अगली वर्ब होती है दोस्तों हमारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में हम I N G जोड़कर बनाते हैं। जो हमारी फिफ्थ फॉर्म होती है, जिसे हम फिफ्थ फॉर्म कहते हैं, वर्ब की फिफ्थ फॉर्म, वो हमारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G जोड़कर बनाई जाती है। और ये होती है हमारी फोर्थ फॉर्म, जिसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस आई ई एस जोड़कर बनाते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक की कहानी को एक बार नोट कर लीजिए, उसके बाद हम जानेंगे आगे। तो दोस्तों यहाँ तक की चीज़ों को आपने समझ लिया होगा। मैं आपके सामने एक बार इसका क्विक रिवीजन कर देता हूँ, जिससे ये बातें आपको और भी अच्छी तरीके से समझ में आ सकें। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि टाइम के साथ जब हम कोई एक्शन करते हैं तो उस एक्शन को बताने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है tense की। किसकी ज़रूरत पड़ती है दोस्तों? tense की। अब ये एक्शन को बताने के लिए दोस्तों हम एक शब्द का यूज करते हैं जो है हमारी वर्ब। क्या है दोस्तों? वर्ब। जो हम एक्शन बताते हैं वो किसके द्वारा बताते हैं? वर्ब के द्वारा बताते हैं। और वर्ब को हमने दो भागों में डिवाइड किया, एक बताई हमने हेल्पिंग वर्ब और एक बताई आपको मेन वर्ब। जो हेल्पिंग वर्ब होती है दोस्तों ये बताती है हमारे लिए टाइम को। किसको दोस्तों? टाइम को। जो हमारी हेल्पिंग वर्ब होती है ये हमें टाइम की जानकारी देती है, और जो हमारी मेन वर्ब होती है दोस्तों ये हमें एक्शन की जानकारी देती है। किसकी जानकारी देती है दोस्तों? एक्शन की। ये जो हमारी मेन वर्ब है ये हमें एक्शन को बताती है, और जो हमारी हेल्पिंग वर्ब है ये हमें टाइम को बताती है। दोस्तों मैं आपके सामने एक सेंटेंस लिखता हूँ। जैसे दोस्तों मैंने आपके सामने एक सेंटेंस लिखा था, Ram is eating the food. तो दोस्तों ये वाला सेंटेंस मैंने आपके सामने लिखा था, तो मैंने इसमें लिखा था कि Ram is eating the food, Ram खाना खा रहा है। अगर दोस्तों मुझे ये कैसे पता चल रहा है कि राम खाना खा रहा है, तो ये बात हमें पता चली कि राम प्रेजेंट में खाना खा रहा है। अगर मैं इस इज को हटा दूं और यहीं पर लगा दूं वॉज, क्या लगा दूं दोस्तों, वॉज, तो हमें क्या पता चलेगा कि राम खाना खा रहा है, लेकिन कब खा रहा है, पास्ट में। कब खा रहा है बेटा, पास्ट में। तो जो हमारी वर्ब है, जो हमारी हेल्पिंग वर्ब है, वो हमें किसके बारे में बताती है दोस्तों, टाइम के बारे में बताती है कि कोई एक्शन हुई है वो प्रेजेंट में हुई है कि पास्ट में हुई है। तो दोस्तों यहाँ पर जो मैंने सेंटेंस लिखा, अगर मैं इस इज की बात करूं तो ये इज हमें बता रही है प्रेजेंट की एक्शन को, किसको दोस्तों, प्रेजेंट की एक्शन को। और जो हमारा वॉज है ये किसकी एक्शन को बता रहा है, पास्ट की एक्शन को। और ये is are am was were ये क्या होती है, हमारी हेल्पिंग वर्ब होती हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि जब हम टाइम के साथ कोई एक्शन कर देते हैं तो उस एक्शन को बताने के लिए ही हमें ज़रूरत पड़ती है किसकी, tense की दोस्तों। तो यहाँ तक की चीज़ों को आप नोट कर लीजिए। उसके बाद हम जानेंगे tense कितने प्रकार के होते हैं। जैसा कि मैंने आपसे कहा था जो tense होते हैं हमारे दो प्रकार के होते हैं, फ्यूचर नाम का कोई tense नहीं होता। ये बात हम जानेंगे अभी, जब तक के लिए इसे आप नोट कीजिए। तो दोस्तों आपने यहाँ तक की कहानी को नोट कर लिया होगा। अब मैं इसे कर देता हूँ रफ। तो दोस्तों अगर हम इस tense को बांटना चाहें तो हम इस tense को तीन भागों में बांटते हैं। कितने भागों में दोस्तों, तीन भागों में। मुझे मजबूरी है कि मुझे आपको अभी इसे तीन भागों में बंटवाना होगा, क्योंकि जो हमारे tense होते हैं वो केवल दो प्रकार के होते हैं, लेकिन मुझे अभी आपको बताना पड़ेगा कि tense जो है वो तीन प्रकार के होते हैं। अभी आप समझोगे दोस्तों। देखिए मैंने कहा पहले आपसे प्रेजेंट, यहाँ पर प्रेजेंट ना लिख के दोस्तों हम लिख लेते हैं पास्ट, तो और भी अच्छा लगेगा चीज़ों को समझने में। यहाँ पर हम लिख लेते हैं प्रेजेंट और यहाँ पर हमने लिख दिया फ्यूचर। तो दोस्तों हमने tense को बांटा तीन भागों में। कितने भागों में, तीन भागों में। कि जो हमारे tense होते हैं वो कितने होते हैं, तीन होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। तो दोस्तों अगर मैं इस प्रेजेंट की बात करूं तो प्रेजेंट में होगी जो एक्शन वो किसके द्वारा बताएंगे हम, tense के द्वारा बताएंगे कि वो एक्शन कब हुई है। तो दोस्तों इन टेंसों को समझने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है पार्टिकल की। किसकी दोस्तों? पार्टिकल की। तो मैं पहले उस पार्टिकल के बारे में बता देता हूं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि फ्यूचर नाम का tense क्यों नहीं होता। तो दोस्तों हमारे पार्टिकल जो होते हैं वो होते हैं तीन। कितने दोस्तों? तीन। जो हमारे पार्टिकल होते हैं वो तीन होते हैं, जिन्हीं के आधार पर हम tense को समझते हैं। पहला जो पार्टिकल होता है दोस्तों वो होता है हमारा डू. क्या होता है दोस्तों? Do. Number दो पर आता है हमारा we. Number तीन पे आती है हमारी हैव. तो दोस्तों ये हमारे तीन पार्टिकल होते हैं जिनके आधार पर हम अपने tense को समझने का काम करते हैं। अगर मैं इस डू की बात करूं दोस्तों तो इस डू की तीन फॉर्म होती हैं, do, did और done. First form of verb, second form of verb और थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। तो दोस्तों ये डू की तीन फॉर्म होती हैं। अगर मैं इस वी की बात करूं तो प्रेजेंट की ये इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है दोस्तों is, are, am. Second form होती है दोस्तों इसकी वॉज, वर। थर्ड फॉर्म होती है दोस्तों इसकी बीन। अगर मैं इस हैव की बात करूं दोस्तों तो इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है have, second form होती है हैड, थर्ड फॉर्म भी होती है दोस्तों इसकी हैड। तो दोस्तों मैंने आपके सामने इन पार्टिकल को तीन भागों में डिवाइड कर दिया, इनकी फॉर्म बना दी मैंने कि जो डू की फॉर्म होती हैं वो तीन होती हैं, do, did, done. और जो बी की फॉर्म होती हैं वो भी तीन होती हैं, is R M present की हो गई, वॉज वर पास्ट की हो गई और बीन हो गई परफेक्ट की। अब इस हैव की बात करूं दोस्तों तो have, had, had ये होती है हमारी हैव की। तो इन तीन पार्टिकल के आधार पर ही हम अपने tense को समझेंगे दोस्तों। ये जो हमारे तीन पार्टिकल हैं इन्हीं के आधार पर हम अपने tense को समझेंगे। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, ये जो हमारे तीन tense हैं इनमें हमारा ये फ्यूचर tense क्यों नहीं होता। दोस्तों मैं आपके सामने एक सेंटेंस लिखता हूं, राम खाना खा चुका होगा।
मैंने आपसे कहा दोस्तों राम खाना खा चुका होगा। अब आप मुझे इसमें ये बताइए, राम खाना खाएगा या फिर वह खाना खा चुका है? मैंने कहा आपसे कि राम खाना खा चुका होगा, तो उसने वो एक्शन कर ली या फिर वो एक्शन होगी? आपने कहा दोस्तों कि नहीं, वो एक्शन अभी हुई नहीं है, होगी, क्योंकि आपको बताया जाता है जिन वाक्यों के अंत में गा है, गी है, गे हैं, ये शब्द आते हैं, वो क्या कहलाते हैं? हमारे फ्यूचर के tense कहलाते हैं। किसके tense कहलाते हैं दोस्तों? फ्यूचर के tense कहलाते हैं। अगर मैं बात करूं इसको तो इसको भी कैटेगराइज करना चाहूं तो ये हमारा फ्यूचर परफेक्ट का वाक्य बनेगा। किसका बनेगा दोस्तों? फ्यूचर परफेक्ट का वाक्य बनेगा। लेकिन दोस्तों अगर मैं इसी के साथ एक और सेंटेंस लिखना चाहूँ आपको, मैंने आपके सामने अगला सेंटेंस लिखा दोस्तों, राम खाना खाएगा। तो अब राम खाना खाएगा तो वो कब खाएगा? अब आप कहोगे कि फ्यूचर में खाएगा, अभी उसने खाना खाया नहीं है। तो दोस्तों मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले एक बात बताई थी कि हम tense किससे कहते हैं। जब हम समय के साथ कोई एक्शन करते हैं तो उस एक्शन को बताने के लिए ही हम किसका यूज करते हैं? Tense का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं दोस्तों? Tense का यूज करते हैं। तो अब ये बताइए इस वाले सेंटेंस में एक्शन हो गई क्या? आप वो एक्शन करने के लिए क्या कह रहे हो? सोच रहे हो। जो एक्शन है वो कहाँ पर है? आपके दिमाग में, यानी कि आपके अंदर। और आप वो बात कह कब रहे हो? प्रेजेंट में। तो दोस्तों जब आप कह रहे हो उस बात को प्रेजेंट में और वो एक्शन बता रहे हो वो होगी फ्यूचर में, तो ऐसा संभव है क्या? उसके साथ एक्शन हो गई क्या? नहीं दोस्तों, उसके साथ एक्शन ये नहीं हुई। राम खाना खाएगा तो वो खाना खाएगा तो कब खाएगा? फ्यूचर में खाएगा, लेकिन वो उसके द्वारा एक्शन तो नहीं हुई है। लेकिन हमने आपको tense की जो डेफिनेशन बताई थी दोस्तों, वो क्या बताई थी कि समय के साथ होने वाली एक्शन को ही हम क्या कहते हैं? Tense कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? Tense. तो फ्यूचर के साथ हमारी एक्शन होती नहीं है, ये केवल क्या होती है? हमारी कल्पना। क्या होती है दोस्तों? कल्पना। तो इस कल्पना को बताने के लिए हम यूज करते हैं फ्यूचर tense का। किसका दोस्तों? फ्यूचर tense का। हमारे दिमाग में एक इमेज है, एक इमेजिनेशन है, उस इमेजिनेशन को बताने के लिए ही हम यूज करते हैं फ्यूचर tense का। लेकिन वास्तविक फ्यूचर tense नहीं होता। क्यों नहीं होता दोस्तों, वो मैंने आपको बता दिया, क्योंकि फ्यूचर के साथ कोई एक्शन नहीं होती, और फ्यूचर के साथ एक्शन नहीं होती तो ये हमारा tense भी नहीं होता। क्योंकि हमने आपको tense की जो डेफिनेशन बताई थी वो क्या बताई थी कि समय के साथ होने वाली एक्शन को बताने के लिए ही हम यूज करते हैं किसका? Tense का। लेकिन प्रेजेंट में जब आप कोई एक्शन करोगे तो वो आपको पता चलेगी समय के साथ कि वो एक्शन कब हुई है।
और दोस्तों यहाँ पर जो प्रेजेंट की एक्शन होती है वही आपकी पास्ट बन जाती है। क्या बन जाती है दोस्तों? पास्ट बन जाती है। जैसे मैंने आपके सामने ये जो सेंटेंस लिखा था कि राम खाना खा रहा है, अगर उसी के साथ में राम खाना खा रहा था कह दूं तो वो प्रेजेंट में खा रहा होगा, और था कह दिया तो पास्ट में खा रहा होगा। तो दोस्तों दोनों सेंटेंसों में कितना फर्क था कि कोई एक्शन उसने प्रेजेंट में की थी, वही एक्शन उसकी क्या बन गई, पास्ट बन गई। तो जो हमारे tense होते हैं वो केवल दो ही प्रकार के होते हैं, प्रेजेंट tense और पास्ट tense. फ्यूचर नाम का tense नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि उसके साथ कोई एक्शन नहीं होती। जब एक्शन नहीं होती तो वो हमारा tense नहीं होता। जिन टेंसों के साथ एक्शन होती है वो हमारे tense कहलाते हैं, जिनमें एक्शन नहीं होती है वे हमारे tense नहीं कहलाते हैं, और जिनके साथ एक्शन होती है वे हमारे tense कहलाते हैं। तो यहाँ तक की चीज़ को एक बार दोस्तों नोट कर लीजिए, उसके बाद हम जानेंगे आगे। तो दोस्तों यहाँ तक की कहानी को आपने नोट कर लिया होगा। अब हम जानेंगे tense को किस तरीके से हम डिवाइड करेंगे। तो दोस्तों tense को हम चार भागों में डिवाइड करते हैं, वो मैं अभी आपको बताऊंगा। मैं इसको भी रफ कर रहा हूं दोस्तों। तो दोस्तों हमने अपने tense को जान लिया था कि जो हमारे tense होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, प्रेजेंट tense और पास्ट tense, और फ्यूचर नाम का हमारा tense नहीं होता। ये चीज़ हमने आपको अभी बताई है। अब आप में से कुछ बच्चे ये सोच रहे होंगे कि सर पास्ट में कौन सी एक्शन हो रही है, लेकिन बेटा मैंने आपको क्या बताया था अभी थोड़ी देर पहले कि जो हमारा प्रेजेंट होता है वही हमारा पास्ट होता है, क्योंकि प्रेजेंट में की गई एक्शन ही तो हमारी पास्ट बनती है। प्रेजेंट में जब कोई एक्शन करते हो आप तब वो हमारी जाके क्या बनती है, पास्ट, तो इसलिए वो हमारा पास्ट tense कहलाता है। अब दोस्तों अगर मैं इनकी बात करूं टेंसों की तो इनके भी चार चार भाग होते हैं। कितने कितने भाग होते हैं दोस्तों? चार चार भाग होते हैं। अब उन भागों को समझते हैं दोस्तों, वो कौन से कौन से भाग होते हैं। तो दोस्तों पहला होता है हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट। कौन सा होता है दोस्तों? इंडेफिनिट। दूसरा होता है हमारा कॉन्टिन्यूअस। कौन सा दोस्तों? कॉन्टिन्यूअस। तीसरा होता है हमारा परफेक्ट। तीसरा कौन सा होता है दोस्तों हमारा? परफेक्ट। चौथा होता है हमारा दोस्तों परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। तो दोस्तों मैंने आपके सामने चारों भागों के नाम लिख दिए हैं। अगर आप प्रेजेंट के भागों की बात करोगे तो प्रेजेंट के चार भाग होते हैं, present indefinite, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. अब इनको बताने के लिए दोस्तों कि ये एक्शन इस वाले tense में हुई है, ये वाली एक्शन इस वाले tense में हुई है। तो ये बताने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है अपने पार्टिकल की। किसकी दोस्तों? पार्टिकल की, जो मैंने आपको बताए थे तीन पार्टिकल। पहला था हमारा डू, दूसरी थी हमारी बी, तीसरी थी हमारी हैव. तो मैंने आपको इनके बारे में अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था कि जो हमारे पार्टिकल होते हैं इन्हीं के आधार पर हम अपने tense को समझते हैं। तो दोस्तों जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट tense की बात करते हैं तो हमें यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनिट tense के वाक्यों को बनाने के लिए ज़रूरत पड़ती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म की या फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या फिर ई एस की। तो दोस्तों हम अपने प्रेजेंट इंडेफिनिट tense को बनाने के लिए किसका यूज करते हैं? या तो हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे या फिर हम अपनी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगाएंगे। अगर हम बात करें दोस्तों कॉन्टिन्यूस की, तो हमें ज़रूरत पड़ती है बी की फर्स्ट फॉर्म की, जो कि होती है हमारी is R M. क्या होती है दोस्तों? Is R M. अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों अपने परफेक्ट tense की। तो हमें अपने परफेक्ट tense को बनाने के लिए ज़रूरत पड़ती है हैव की फर्स्ट फॉर्म की, जो कि होती है दोस्तों हमारी हैव, और एक और होती है दोस्तों हमारी जिसे हम कहते हैं हैज। तो दोस्तों इस हैज को समझेंगे हम पार्ट्स ऑफ स्पीच के दौरान। अभी आप ये जान लीजिए कि जो हम परफेक्ट tense बनाते हैं उसमें हमें ज़रूरत पड़ती है हैव की और हैज की। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों अपने परफेक्ट कॉन्टिन्यूस की। किसकी? परफेक्ट कॉन्टिन्यूस की। तो दोस्तों ये जो हमारा परफेक्ट कॉन्टिन्यूस tense है ये दो टेंसों से मिलके बना है। किससे मिलके बना है दोस्तों? दो टेंसों से मिलके बना है। एक तो ये परफेक्ट और एक ये कॉन्टिन्यूस। तो दोस्तों इसको बनाने के लिए दोस्तों हमें जरूरत पड़ती है have comma has, और इसी के साथ हम एक शब्द का यूज करते हैं जो है हमारा बीन। क्या है दोस्तों? बीन। और बीन क्या होता है दोस्तों? हमारा बी का थर्ड फॉर्म होता है। क्या होता है? बी की थर्ड फॉर्म होती है जिसे हम कहते हैं बीन। तो दोस्तों हम हैज और हैव के साथ बीन को ऐड कर देते हैं और वो बन जाता है हमारा परफेक्ट कॉन्टिन्यूस tense. इतनी बात समझ में आई दोस्तों? तो दोस्तों अब हम इसी तरीके से अपने पास्ट tense को भी डिवाइड कर लेते हैं। दोस्तों अगर हम अपने पास्ट इंडेफिनिट tense की बात करते हैं तो हम इसमें यूज करते हैं वर्ब की सेकंड फॉर्म का। किसका दोस्तों? वर्ब की सेकंड फॉर्म का। अगर हम कंटिन्यूस tense की बात करते हैं दोस्तों तो कंटिन्यूस tense को बनाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है बी की सेकंड फॉर्म की, जो कि होती है हमारी वॉज और वर। क्या होती है दोस्तों? वॉज और वर। अब हम बात कर लेते हैं परफेक्ट tense की। तो परफेक्ट tense को बनाने के लिए दोस्तों हमें ज़रूरत पड़ती है हैव की थर्ड फॉर्म की, जो कि होती है हमारी हैड। क्या होती है दोस्तों? हैड। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों अपने पास्ट परफेक्ट के कॉन्टिन्यूस tense को बनाने की। तो पास्ट परफेक्ट के कॉन्टिन्यूस tense को बनाने के लिए हमें कुछ नहीं करना होता, इसी हैड के साथ दोस्तों हमारे लिए अपना बी बी का पार्टिकल जो होता है हमारा बीन, उसी को ऐड कर देते हैं। बी की, बी जो हमारा पार्टिकल होता है उसी की थर्ड फॉर्म का यूज कर लेते हैं, जो कि होती है हमारी बीन। तो दोस्तों तो दोस्तों हमने अपने पास्ट इंडेफिनिट tense को चार भागों में डिवाइड किया। पास्ट इंडेफिनिट की बात करें दोस्तों तो हम पास्ट इंडेफिनिट tense में वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज करते हैं। अगर हम पास्ट कॉन्टिन्यूस tense की बात करें दोस्तों तो पास्ट कॉन्टिन्यूस tense में हम वॉज और वर का यूज करते हैं। अगर हम पास्ट परफेक्ट tense की बात करें दोस्तों तो पास्ट परफेक्ट tense में हम यूज करते हैं हैड का, और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस tense में दोस्तों हम यूज करते हैं हैड बीन का। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं अपने फ्यूचर tense की। किसकी? फ्यूचर tense की। तो दोस्तों हम अपने फ्यूचर tense को भी चार भागों में डिवाइड करते हैं, जिसमें हमारी फ्यूचर इंडेफिनिट tense की अगर हम बात करें दोस्तों तो फ्यूचर इंडेफिनिट tense में हम यूज करते हैं बिल और सेल का, बिल और सेल का। और जो हमारा फ्यूचर कॉन्टिन्यूस tense होता है दोस्तों उसमें हमारे लिए कुछ नहीं करना होता, केवल हम क्या करते हैं बिल और सेल के साथ, बिल और सेल के साथ जोड़ देते हैं अपने बी पार्टिकल को। किसको दोस्तों? बी पार्टिकल को। तो will be और सेल भी हो जाता है हमारा फ्यूचर कॉन्टिन्यूस tense दोस्तों। अगर हम बात करें अपने फ्यूचर परफेक्ट tense की तो हमारे लिए क्या करना होता है दोस्तों, बिल और सेल के साथ हमारे लिए ऐड करना होता है हैव को। किसको दोस्तों? हैव को। बिल और सेल के साथ जब हम हैव लगा देते हैं तो ये बन जाता है हमारा फ्यूचर परफेक्ट tense. अब हम बात कर लें दोस्तों फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस की, तो हमारे लिए उसमें कुछ नहीं करना, केवल इतना करना है दोस्तों। यहाँ पर जगह नहीं है, मैं इधर को लिख देता हूँ इस चीज़ को। तो हमें ज़रूरत पड़ती है बिल और सेल के साथ have plus been की। तो दोस्तों जो हमारा फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस tense होता है उसको बनाने के लिए हमें हेल्पिंग वर्ब चाहिए होती है will have been या फिर शैल have been. तो दोस्तों हमने इन तीन पार्टिकल के आधार पर अपने बारह टेंसों को जाना। कितने टेंसों को जाना दोस्तों? अपने बारह टेंसों को जाना। मैंने आपको प्रेजेंट के टेंसों के बारे में बताया था कि जो हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट tense होता है इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं या फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस का यूज करते हैं दोस्तों। फिर मैंने आपको बताया कॉन्टिन्यूस tense के बारे में कि कॉन्टिन्यूस tense में हम किसका यूज करते हैं, बी पार्टिकल की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं दोस्तों? बी पार्टिकल की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। तो फर्स्ट फॉर्म क्या होती है हमारी? Is R M. उसके बाद दोस्तों मैंने आपको बताया प्रेजेंट परफेक्ट tense के बारे में। तो प्रेजेंट परफेक्ट tense में हम किसका यूज करते हैं दोस्तों? हैव की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं, जो कि क्या होती है हमारी? हैव ही होती है दोस्तों। फिर आपको मैंने बताया दोस्तों प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस tense के बारे में। तो मैंने आपको क्या बताया, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस tense के लिए हमें क्या करना होता है, हैव और हैज के साथ हमें अपनी बीन बी पार्टिकल की थर्ड फॉर्म का यूज करना होता है, जो होती है हमारी बीन। क्या होती है दोस्तों? बीन। इसी तरीके से हमने अपने बारह टेंसों को जाना कि हम अपने बारह टेंसों को किस तरीके से बनाते हैं। तो दोस्तों अब हम यहाँ पर इन एक एक करके, इनको एक एक करके डिटेल से जानेंगे कि हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट tense क्या होता है, हमारा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस tense क्या होता है, हमारा प्रेजेंट परफेक्ट tense क्या होता है और हमारा प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस tense क्या होता है। अब हम इनको एक एक करके डिटेल से जानेंगे। उससे पहले दोस्तों आप इस सारी कहानी को एक बार नोट कर लीजिए कि जो हमारी हेल्पिंग वर्ब होती हैं वो किस तरीके से यूज की जाती हैं हमारे टेंसों में। पास्ट कॉन्टिन्यूस, पास्ट के वाक्यों में आप यूज करते हो वर्ब की सेकंड फॉर्म का, और पास्ट कॉन्टिन्यूस tense के वाक्यों में आप यूज करते हो वॉज और वर का, और पास्ट परफेक्ट tense में यूज करते हो आप हैड का, और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस tense में यूज करते हो आप हैड बीन का। तो यहाँ तक की बात को आप नोट कर लीजिए दोस्तों, उसके बाद हम जानेंगे आगे। तो दोस्तों आपने यहाँ तक की कहानी को नोट कर लिया होगा। अब आपको लिखना कैसे है अपनी कॉपी में ये मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर प्रेजेंट के नीचे प्रेजेंट इंडेफिनिट लिखा है और उसी के सामने लिख दिया है कि हम प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में यूज करते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का या फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस का। इसी तरीके से आपको अपनी किताब में लिखना है दोस्तों, पास्ट के नीचे इंडेफिनिट। क्या लिखना है दोस्तों? इंडेफिनिट निट। और पास्ट इंडेफिनिट tense में हम किसका यूज करते हैं दोस्तों? वर्ब की सेकंड फॉर्म का, वर्ब की सेकंड फॉर्म का। तो इस तरीके से आपको फॉर्मेट बना लेना है अपनी कॉपी पर। ऐसा नहीं कि जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया उसी तरीके से आप लिख लें। मेरे पास तो यहाँ पर जगह कम होने की वजह से मैंने इस तरीके से लिखा है। आप लिखो तो इस तरीके से लिखना जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous. तो इस तरीके से आपको कॉपी पर नोट करना है। अब मैं इस सबको कर देता हूँ दोस्तों रफ, उसके बाद हम जानेंगे आगे। तो दोस्तों हमने अपने tense को बारह भागों में डिवाइड कर दिया। कितने भागों में डिवाइड कर दिया दोस्तों? बारह भागों में। हमने अपने tense को बारह भागों में डिवाइड कर दिया। अब हम एक एक करके बारह टेंसों को भी सीखेंगे। कैसे दोस्तों? पहले आएगा हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट। कौन सा आएगा दोस्तों? P R E S E N T, present indefinite tense. तो दोस्तों प्रेजेंट इंडेफिनिट tense को जब आप सीखते हो तो आपको टीचर क्या बताता है कि बेटा जिन वाक्यों के अंत में ता है, कॉमा ती है, कॉमा ते हैं आदि शब्द आते हैं, वे सभी हमारे वाक्य कौन से कहलाते हैं? प्रेजेंट इंडेफिनिट tense कहलाते हैं। तो दोस्तों जो बच्चे ये सब कुछ सीख कर आए हैं तो उनकी तो दिमाग की नसें घूम जाएंगी। अब वो कहोगे कैसे दोस्तों? तो दोस्तों जो हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट tense होता है, ज़रूरी नहीं है कि वाक्य के अंत में ता है, ती है, ती है आए तभी वो हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट tense होगा। मैं आपके सामने कल को कुछ ऐसे सेंटेंस रखूंगा जिनके अंत में ता है, ती है नहीं आएगा, फिर भी वो, वो हमारा कौन सा tense होगा दोस्तों? प्रेजेंट इंडेफिनिट tense होगा। अब वो क्यों होगा वो मैं आपको बताऊंगा कल की क्लास में। तो आज की क्लास में बस इतना ही होगा कि मैंने आपको tense के बारे में बताया और tense के टाइप्स के बारे में बताया कि हमारे tense कितने प्रकार के होते हैं। तो हमारे जो tense होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं और उन तीनों के तीन और उन तीनों के चार चार भाग होते हैं। तो यहाँ तक की कहानी को हमने जाना आज दोस्तों। अब हम कल को जानेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट tense के बारे में कि हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट tense क्या होता है। लेकिन ये चीज़ तो बिल्कुल मत रटना दोस्तों कि जिन वाक्यों के अंत में ता है, ती है, ते है आदि शब्द आते हैं वो हमारे प्रेजेंट इंडेफिनिट tense कहलाते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, keep practicing.